दोस्तों पिछले दो तीन दिनों से हो रही लगातार बाजिश ने बलरामपुर्प जनपद में बार की इस पिर्फे लादी है पिछले साल भी यहां पर काफी बार आई थी लेकिन इस बार इस बार की चुरुआ हो चुकी है आप देख रहे हैं हम लोग इस समय हैं लौकाहव में तो ललिया थाना के पास पड़ता है यहां पर हमोमन हर साल यही इस्तिती हो जाती है आज भी हम लोग जब आगे जाने के लिए यहां पर पहुंचे तो देखा की पूरा रास्ता बंद था काफी लोग यहां पर खड़े भी थे क्योंकि पानी का बहाव काफी तेज है औ नाले को इस पानी को पार करने के लिए तैयार है और संभावता आगे पार भी कर जाएगा तो देखते हैं कैसे पार करता है वला को ची पार पाराई परुणाऊ का पार पार रूप भी तины को रूप का पार बंद तyas की पारपगाने का बंद पार के सी पुरा कर वहां पार पार रथा जैसे घुड़े वहां पार कर रभ्धे तैयार है जूऑ मेरे तो golpeला क्वार के साय बाश्ता का तो ञचे चार मे देखो भाई सामेट बख वाला भी निकाल रहा है और यह निकाल देगा पाई बहुत ज्यादा है वहाब होते हैं लेकि यह बड़ी काड़ी में इसको कोई जादा परत्त पड़ने वाला है तो इसलिए पूरे जल्वे के साथ निकल दा है अगर हमारे पास भी बहुत बड़ी काड़ी होते है और निकल से ही तो इसलिए पूरें ट्रेंट पर भी गया है तो इसना तो भीगना ही है यह देखें आपर मोटोसाइकल बिल्कुल पह रहे है इतना तेज रफ्तार है पानी का पूसित देखे कि तरीके से तो लोग मुलकर समाल रहे हैं विकिन समाल नहीं पा कि उस देर से बहाओ धुकापी तेज हो गया है पहले शुरुआत में जब लोग यहां पहुंको इसना पहाओ नहीं था लेकिन अब बहाओ ज्यादा तेज हो गया है अगर इसका क्या कहना है कि तो राजा है बाढ़का ऐसे ही राज्त चलने के लिए इसे बनाया भी गया है कि वह अराम से निकल गया है है तो देखा आपने इस राष्टे पर हर साल बाढ़ा जाती है हमारे कुछ और साथी भी यहां पर सुमिझ जी आ गया है और अब शानी अभी आ गया है हम इस राश्ते पर निकलना थे लेकिन हम लोग इस रास्ते से गु तो पुल मिलाकर बाहर यह आज बढ़ेगा कल तक हो सकता है परसों तक दो तीन दिन रास्ता यह ब्लॉक रहने वाला है मिलते हैं आप से किसी और वीडियो में किसी और जगा नमस्कार